Hello फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Ingle And Sons और आज इस वीडियो में अ, मैं एक बहुत बेहतरीन अनुभव आपके साथ शेयर करूंगा। देखिए यहाँ पर हुआ क्या, यहाँ पर हुआ क्या, मार्केट में अ, बहुत तेज़ी से बहुत तेज़ी से बाज़ार ऊपर चला गया और इतना भी ऊपर चला गया कि बाज़ार ने अपना all time high लगा दिया। मैं निफ्टी की बात कर रहा हूँ। तकरीबन तकरीबन बाईस हज़ार पाँच सौ नब्बे के आसपास से निफ्टी ने जब उछाल मारी तो बाईस हज़ार नौ सौ तिरासी यानी कि तेईस हज़ार के आसपास में। इसको बोलते हैं बुल रन, इसको बुल रन बोलते हैं, ट्रेंड बोलते हैं। तो कभी-कभी होता क्या है, आज तक मैं भी ऐसा करते आ रहा था कि ट्रेंड के अपोजिट ट्रेंड ढूंढेंगे। ट्रेंड के अपोजिट ट्रेंड कैसे, जैसे कि बुल रन चल रहा है, अब बुल रन चल रहा है तो यहाँ पर जैसे मौका तलाश करेंगे पुट खरीदने का, ठीक है। अल्टीमेटली क्या होगा, वो हल्का सा नीचे आएगा और हम सोचेंगे बाज़ार नीचे से 200 पॉइंट ऊपर गया, एटलीस्ट 50 पॉइंट तो निफ्टी नीचे आ जाएगा, तो हम 50 पॉइंट का इंतजार करेंगे, वो 10 पॉइंट नीचे आएगा और वहाँ से फिर बाउंस मारेगा ऊपर की तरफ, हमको हो जाएगा लॉस। ओके, ओवर ट्रेडिंग के भी शिकार इसी, इसी नियम के कारण, कारण हम बन जाते हैं। और फिर नेक्स्ट टाइम में हम देखते हैं कि अब बाज़ार इससे ऊपर नहीं जाएगा, फिर हम दूसरा पुट खरीदेंगे। हम ये नहीं समझेंगे कि बाज़ार ट्रेंडिंग है और बाज़ार में आपको सिर्फ कॉल खरीदना ही पड़ेगा। फिर हम पुट खरीदेंगे, फिर वो 10 पॉइंट, दस, पंद्रह पॉइंट, इस बार 15 पॉइंट नीचे आ जाएगा और वहाँ से फिर रिवर्स मारेगा और रिवर्स मारने के बाद फिर ऊपर। फिर ऐसे ही करते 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 हम दिन में क्या करेंगे, 2-3 ट्रेड कर लेते हैं और 2-3 ट्रेड करने के बाद में दो गलत ट्रेड करना, ये भी एक ओवर ट्रेडिंग में ही आता है, ठीक है। जब आपको पता चल गया, जब मुझे पता चल गया कि मेरा लॉस हो रहा है, जो मैं स्ट्रेटेजी से कर रहा हूँ उस स्ट्रेटेजी में या फिर उस टेक्निक से, है ना, मुझे लॉस हो रहा है, तो क्यों मैं उसमें जाऊँगा। ये चीज़ एक आम साइकोलॉजी है और ये तकरीबन तकरीबन पचानवे परसेंट ट्रेडर के दिमाग में ये होता है। उसमें से ये लगा लो कि आ, कहते हैं ना कि भाई 10 में से 9 ट्रेडर लॉस करते हैं रिटेलर, तो उन 9 में से 8 <laughs> ऐसे होते हैं जो सिर्फ चाहते हैं कि उनका बाज़ार ऊपर ही रहे हमेशा, क्योंकि कभी शॉर्ट करना खेला सीखा ही नहीं, देखा ही नहीं। हम, हम क्या है, छोटे लोग हैं हम, आ, जैसे कि हालांकि ये कहना उचित नहीं होगा, लेकिन हम लोग क्या पॉजिटिव, हम सोचते हैं कि हम भी खुश रहे और सामने वाला भी खुश रहे, इस तरह से ये होता है। बिजनेस माइंड ये नहीं कहता है, बिजनेस माइंड कहता है सामने वाला के बारे में हमको नहीं पता, हमारा प्रॉफिट होना चाहिए, ये होता है बिजनेस माइंड। वहाँ पर इमोशंस नहीं है और हम लोग डालते हैं इमोशंस का तड़का, इसीलिए हम लोग को होता है लॉस। और ये चीज़ें अगर हम दिमाग से हटाएंगे, इमोशंस वगैरह ये सारी चीज़ें, तो हम क्या करेंगे, ट्रेन को पकड़ेंगे, फिर ट्रेन को पकड़ेंगे। बाज़ार गिर रहा है तो गिरने दो ना, उसमें क्या है। बड़े बड़े लोग भी तो चाहते हैं कि बाज़ार गिरे ताकि वो शॉर्ट किया हुआ माल में प्रॉफिट कमाए, लेकिन हम नहीं चाहते, हम हमेशा चाहते हैं कि बाज़ार ऊपर जाए। तो ये हमारे जो सेंटिमेंट है ना, ये हमें हर दिन मारते रहते हैं, हर दिन हमारी जेब खाली होती रहती है। तो अभी तक का जो अनुभव था मेरा, वो मैंने हर वीडियो में आपके साथ शेयर किया है। आज भी एक बेहतरीन अनुभव आपके साथ में शेयर करूंगा। आपको लगेगा कि ये हाँ वाकई में ऐसा होता है, तो आप ज़रूर इसे एक्सेप्ट करिए। देखिए, देखिए बाज़ार में क्या होता है कि ये आज का बाज़ार जा रहा था ट्रेंडिंग, हम क्या करते हैं पी और सी इसी के अंदर बंधे रहते हैं। हाँ आज मैं तो कॉल कर, अच्छा बाज़ार कहीं पर भी जाए इससे मतलब नहीं है, बाज़ार कहीं पर भी जाए इससे मतलब नहीं है। भाई साहब फिर आज मैं, मेरे को प्रीमियम सस्ता मिला तो आज मैं पुट खरीदूंगा, आज मुझे प्रीमियम सस्ता मिला तो आज मैं कॉल खरीदूंगा। ये ये कौन सी ट्रेडिंग है, ये कौन सी साइकोलॉजी है? जो मुझे सस्ता मिला मैं वो खरीदूंगा, मुझे जो महंगा मिला मैं उसे बेचूंगा। ये जो साइकोलॉजी मारती है, हमको ट्रेंड को फाइंड आउट करना है। तो इस वीडियो में आज हम ट्रेंड को ढूंढेंगे, ठीक है। ये 400 पॉइंट की रैली बाज़ार खुलते ही हमको पता चला था कि यहाँ पर 400 पॉइंट की रैली अभी आने वाली है और आज मैं पुट नहीं खरीदूंगा। आज मैं किसी भी कंडीशन में पुट नहीं खरीदूंगा, चाहे मुझे कॉल खरीदने का मौका ना मिले, क्योंकि मैं हिम्मत नहीं कर पाऊँगा। अब अभी तक की मेरी ये साइकोलॉजी थी कि बाज़ार ऊपर जा रहा है और मैं हिम्मत नहीं कर पाऊँगा। लेकिन अगर आप सोचेंगे तो आपको यहाँ पर भी आप कॉल खरीद सकते थे, मौका था, यहाँ पर भी कॉल खरीदने का मौका था, यहाँ पर भी था, यहाँ पर भी था, यहाँ पर भी था। आप किसी भी लेवल पे कॉल खरीदते, किसी भी समय कॉल खरीदते तो आपको दो परसेंट, एक परसेंट प्रॉफिट आराम से मिल रहा था, मुझे खास करके, ठीक है। तो ये हमारी साइकोलॉजी है, नहीं भाई बाज़ार ऊपर चला गया, अगर कॉल खरीदूंगा तो नीचे आएगा, नहीं आएगा नीचे। तीस रुपये का कॉल ऑप्शन का निफ्टी में बाईस हज़ार छः सौ का खरीदता हूँ, अभी खरीदूंगा, अभी खरीदूंगा, बोलते बोलते साठ पे गया। आज भी ऐसे ही गया पिछली वीडियो की तरह, अभी खरीदूंगा, थोड़ा सा रुको, थोड़ा सा रुको, अभी खरीदता हूँ, अभी खरीदता हूँ, ये बोलते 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 क्या हुआ, वो सत्तर पे गया, सत्तर पे गया, सत्तर पे गया। लास्ट में जब देखा तो तीस रुपये का जो कॉल था, थर्टी रुपीज़ का ऑप्शन का, बाईस हज़ार छः सौ का, वो लास्ट में गया था तीन सौ अट्ठावन रुपये। अब बताइए, तीन सौ अट्ठावन रुपये इसी रैली में गया था, ठीक है। तो मेरा कहना है इस वीडियो में ख़ास ये मकसद है कि भाई हम ट्रेंड ट्रेंड ट्रेंडिंग मार्केट को Follow करना चाहिए। और दूसरी चीज़ ये है कि बाज़ार में आ, हम कैसे पता लगा सकते हैं, हमको कौन बताएगा, हमें बाज़ार में न्यूज़ आती है। बाज़ार में एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, बाज़ार चलता है कभी-कभी न्यूज़ के ऊपर, तो आपको न्यूज़ कौन बताएगा, हमको न्यूज़ कौन बताएगा, कोई हमको न्यूज़ नहीं बताएगा। कोई भी बैठा नहीं है कि आज अमेरिका में ये होने वाला है, चीन में ये होने वाला है, तो आप यहाँ पर बिकवाली करो या फिर ख़रीदारी करो। देखिए मैं न्यूज़ जो है बाज़ार चलता है पूरा टोटली चलता है ऑप्शन चेन के ऊपर। ऑप्शन चेन जैसा बोलेगा वैसा ही बाज़ार चलता है, ठीक है। आपको न्यूज़ के बारे में पता नहीं, कोई बात नहीं है, न्यूज़ के ऊपर ज़्यादा डिपेंड भी रहने की ज़रूरत नहीं है। ऑप्शन चेन में न्यूज़ रिफ्लेक्ट होती है, ये मैंने बहुत बार अनुभव किया। एक दिन था जहाँ पर क्या हो रहा था, ये एक ट्रायंगल पैटर्न है, चंद्रयान थ्री लॉन्च हो रहा था, हमको पता नहीं था, हम तो बाज़ार में यार, बाज़ार तो ऐसे ट्रेंड कर रहा था, ऐसे चल रहा था बाज़ार, बाज़ार ऐसे चल रहा था और एक समय आया था बाज़ार रेंज बाउंड काम कर रहा था, ठीक है। चंद्रयान थ्री की न्यूज़ थी और लॉन्च होने वाला था श्रीहरिकोटा से, तो हमको पता नहीं था भाई साहब, लेकिन जो बड़े बड़े ट्रेडर है, जो बिग मनी है, उनको पता है कि भाई चंद्रयान थ्री लॉन्च हो जाएगा तो बाज़ार में क्या होगा, बूम हो जाएगा। अगर चंद्रयान थ्री लॉन्च होना फेल हो जाएगा तो बाज़ार इधर की तरफ जाएगा, क्योंकि बाज़ार में ऑलरेडी ब्रेकआउट चल रहा है, ऑलरेडी वो उसकी उसके क्लाइमेट कंडीशन, क्लाइमैक्स कंडीशन में है ब्रेकआउट ऑलरेडी। और हम क्या सोचते हैं, यार बाज़ार में ट्रेंड बन रहा है, बाज़ार ट्रेंडिंग है, ट्रेंडिंग मतलब रेंज बाउंड है, अब बाज़ार में पता नहीं कहाँ पर ब्रेकआउट होगा, पता नहीं कहाँ पर नहीं है, ये प्री डिफाइन है। ये बड़े बिग मनी को पता है कि यहाँ से बाज़ार कहाँ जाएगा, बस वो इंतज़ार करते हैं। डायरेक्शन दो होती है, इधर जाएगा या इधर जाएगा, इसीलिए वहाँ पर छोटे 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 ऐसे कैंडल्स बनते हैं, ठीक है। और हम सोचते हैं कि ब्रेकआउट आने वाला है, ऊपर ही आएगा, नीचे ही आएगा, नहीं, कंफर्म न्यूज़ उनके पास होती है। लेकिन हमको कैसे पता चलेगा वो कंफर्म न्यूज़? देखिए मैं आपको बता देता हूँ, जब बाज़ार में देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं आपको कैसे बताऊँ, यहाँ पर देखिए ये है तेईस तारीख की एक्सपायरी nifty की, और ये डेट, और ये तेईस तारीख की एक्सपायरी है, और ये सवा नौ बजे का चार्ट है, ठीक है। यहाँ पर सवा नौ बज गए हैं और ये है पूरी की पूरी ऑप्शन चेन, ये पूरी ऑप्शन चेन है। मैं आपको बता देता हूँ बाज़ार में आ, कितना इंटरेस्टिंग फैक्टर हो चलता है जो हमको अभी तक पता नहीं लग, लग, लगा था। यहाँ पर मार्केट अभी थी तेईस बाईस हज़ार छः सौ पे, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए, अब चार्ट देखने की हमको ज़रूरत नहीं है, बाईस हज़ार छः सौ पे बाज़ार है। अब बाईस हज़ार छः सौ पे बाज़ार है तो गौर से यहाँ पर देखिए आप, थोड़ा सा मैं ये हटा देता हूँ, इस पॉइंट पे फोकस करिए। ये है बाईस हज़ार, तेईस हज़ार है, तेईस हज़ार पे ओपन इंटरेस्ट देखिए, ये रेजिस्टेंस साइड का, ये रेजिस्टेंस है, ये वाली साइड जो है वो रेजिस्टेंस है। और ये क्या करती है, रेजिस्टेंस क्या करता है कि बाज़ार को नीचे गिराता है, और ये सपोर्ट है बाज़ार को ऊपर लेके जाती है, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, मैं दोबारा से आपको ये क्लियर करना चाहता हूँ। रेजिस्टेंस बाज़ार को गिराएगा और सपोर्ट बाज़ार को ऊपर लेके जाएगा, ठीक है। तो ये <clears throat> इस तरह से है। तो रेजिस्टेंस साइड में देखिए, यहाँ पर आप देख रहे हैं तेईस हज़ार के ऊपर ओपन इंटरेस्ट दोनों, चेंज इन ओपन इंटरेस्ट और weekly open interest resistance side में, वहाँ पर तेईस हज़ार में जाके रुका हुआ है, ठीक है। और बाज़ार अभी कहाँ है, बाईस हज़ार छः सौ पे ही है। और यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर भी थोड़ा सा चेंजिंग हो रहा है, कहाँ पर, सपोर्ट साइड में। और रेजिस्टेंस और सपोर्ट दोनों के दोनों बाईस हज़ार छः सौ पे है। अब फिलहाल देखेंगे तो नौ बज के सोलह मिनट हुए हैं, तो open interest resist support side का वीक टुवर्ड्स बॉटम है और रेजिस्टेंस वीक टुवर्ड्स टॉप है। इसका कहने का मतलब यह है कि बॉटम पे जाएंगे तो कॉल खरीदना पड़ेगा और टॉप में जाएंगे तो पुट खरीदना पड़ेगा, ठीक है। ये था फिलहाल का। अब इसे हम करते हैं प्ले, ठीक है। प्ले करेंगे, देखिए आप देखते रहिए क्या होता है इसमें, प्ले करते रहेंगे, बाज़ार चल रहा है। यहाँ पर तेईस हज़ार पे रेजिस्टेंस साइड पूरी की पूरी स्ट्रांग हो गई है, पूरी स्ट्रांग हो गई है। बाजार अभी बाईस हज़ार छः सौ पर ही है, ठीक है। गौर से देखिए, बाजार अभी बाईस हज़ार छः सौ पर ही चल रहा है, थोड़ा सा नीचे चल रहा है। यहाँ पर पूरी की पूरी स्ट्रांग है तेईस हज़ार पे, और ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है यहाँ पर रेजिस्टेंस साइड का वॉल्यूम, ठीक है। कभी विक्टोर्स टॉप हो रहा है तो कभी विक्टोर्स बॉटम हो रहा है, और ये सपोर्ट साइड का ओपन इंटरेस्ट है वो विक्टोर्स बॉटम है, और थोड़ी देर के बाद में आपको पता चलेगा। लेकिन पहले टिक में ये था कि तेईस हज़ार पे ऊपर इंटरेस्ट था रेजिस्टेंस साइड का, वहाँ पर तेईस हज़ार में हलचल होने वाली है, ये हमको सुबह पता चला था। और यहाँ पर बाईस हज़ार नौ सौ पे भी देख सकते हैं आप, बाईस हज़ार नौ सौ पे भी यहाँ पर वीक टुवर्ड्स टॉप हो रहा था। तो कहने का मतलब यह है, अगर आपको किसी के साथ झगड़ा करना है ना, या फिर अच्छी बात करनी है, किसी को शाबाशी देनी है, तो आप क्या करेंगे, आ, आप दिमाग में ये चलेगा आपके कि मैं दिन में कभी भी वो इंसान अगर मिलेगा तो मैं उसे क्या करूँगा, लड़ाई करूँगा, मैं उसे पूछूंगा कि तूने ऐसा क्यों किया। अगर आपको किसी से अच्छी बात करनी है, किसी को धन्यवाद देना है, तो आपके दिमाग में सुबह ही आ जाएगा या रात में ही आ जाएगा कि नेक्स्ट टाइम जब मुझे वो आदमी मिलेगा तो मैं उसे धन्यवाद बोलूँगा कि आपने मेरा ये काम किया है, उसके लिए धन्यवाद। share market में भी वही साइकोलॉजी है जो आम लोगों में है ना, वो वही मार्केट में भी है। share market भी ये सोचता है कि मुझे ऊपर जाना है ना, तो मैं पहले एक बार कम से कम बता तो दूं कि मुझे ऊपर जाना है, मेरा इरादा। तो नौ साढ़े नौ बजे के आसपास जनरली मार्केट में एक ऑप्शन चेन में एक आईना प्रदर्शित होता है, उस आईने में क्लियर होता है कि वो कहाँ जाएगी। मैंने ये चीज़ पहले, ये चीज़ हम नहीं देखते थे, ये चीज़ मैं पहले बिल्कुल नहीं देखता था, इसलिए मैंने आपको बोला कि बाज़ार नीचे जा रहा था तो हम कॉल खरीदते थे पहले, और बाज़ार ऊपर जाता था तो हम पुट खरीदते थे, और इसी में हमको लॉस मिलता था क्योंकि हम ट्रेंड ट्रेंड के साथ चलते ही नहीं थे। लेकिन ऑप्शन चेन देख के एटलीस्ट ये तो पता चला कि बाज़ार आज कहाँ जाने वाला है, ऊपर जाने वाला है। हम क्यों ये सपो ये वीक टुवर्ड्स बॉटम के ऊपर ध्यान देंगे भाई, यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट था, ये आज नहीं तो कल जाएगा। और देखिए बार बार अभी भी यहाँ पर आने की कोशिश कर रहा है, जबकि बाज़ार छः सौ six seventy four, seventy four point ऊपर चला गया बाजार, हल्का सा तीस चालीस पॉइंट नीचे गया था जब खुलते ही बाजार। अभी बाजार में पौने दस बज गए हैं निफ्टी में। आज निफ्टी की एक्सपायरी भी है, ये तेईस तारीख का चार्ट है, तो एक्सपायरी भी है। तो यहाँ पर इस तरह से ये बाज़ार बार बार कह रहा है कि वो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे जाता है। और इसी के साथ में अब इसको आपको अब ज़्यादा बताने की क्या ज़रूरत है, क्या मैं ये समझना समझता हूँ कि इससे आपको अंदाज़ा लगना चाहिए। शुरू शुरू के समय में ही आपको अंदाज़ा लगेगा कि बाज़ार ऊपर जाता है। जब बाज़ार को बहुत लंबा सफ़र तय करना होता है ना, मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ। मैंने बाज़ार में एक और चीज़ देखी, अगर बाज़ार को लंबा सफ़र तय करना होगा ना तो बाज़ार धीरे धीरे जाएगा, धीरे धीरे जाएगा, बिल्कुल ऐसा तेज़ नहीं जाएगा ऊपर, सीधा ऊपर वर्टिकली जाएगा, इसको टावरिंग टॉप कहते हैं। ऐसा भी नहीं जाएगा, बाद में नीचे आने का चांस रहता है। बाज़ार को अगर ऊपर जाना है ना, बाज़ार कभी किसी को भनक नहीं लगने देगा देगा कि वो नीचे नहीं आएगा। हर समय आपको ये लगेगा कि वो नीचे आएगा, नीचे आएगा, नीचे आएगा, लेकिन वो धीरे धीरे ऊपर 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 ऐसे करते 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 वो ऊपर जाएगा। ठीक है, बहुत बार मैंने देखा ये बाज़ार का ये जो ये जो ये जो हरकत है ना बाज़ार की, ये बहुत बार मैंने देखी। बाज़ार में कुछ बड़ा होना है ना तो बाज़ार धीरे धीरे ऊपर जाएगा, और बाज़ार को ऊपर जाना है और बहुत तेज़ी से ऊपर जाना है, बाज़ार को कोई ज, बहुत जल्दी है क्योंकि उसको जितना तेज़ी से ऊपर जाना है उतना तेज़ी से थोड़ा नीचे भी आना है, तो वो क्या करेगा, बड़े बड़े कैंडल्स बनाएगा, बड़े बड़े कैंडल्स बनाएगा। लेकिन उसको धीरे धीरे ऊपर जाना है तो वो छोटे छोटे कैंडल्स बनाएगा, ऐसे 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 ऐसे, और फिर ऊपर जाएगा। ये चीज़ मैंने देखी और आज यही बाज़ार में हुआ।
तो ये हमने देखा। और देखिए अब मैं लास्ट के टाइम पे आपको ले जाता हूँ, तीन बज के, तीन बज के बीस मिनट पे, है ना, तीन बज के बीस मिनट पे जाएंगे हम और तेईस तारीख के चार्ट में जाएंगे। मैं इसे कर देता हूँ फिल्टर। फिल्टर करने के बाद यहाँ पर देखेंगे कि बाज़ार में क्या हुआ, बाज़ार में क्या हुआ तीन बज के, और यहाँ पर मैं प्ले कर लेता हूँ, प्ले कर दिया, तीन बज के बाईस मिनट हो गया है। और तीन बज के बाईस मिनट पे यहाँ पर बाज़ार में हम क्या देख रहे हैं, हम देख रहे हैं कि मार्केट में एक अलग ही सीन हमको दिख रहा है। यहाँ पर देखिए आप, बाज़ार तेईस हज़ार चार सौ पचास में जाके अपनी हरकत कर रहा है, ठीक है। ये देखिएगा ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे जाके बाज़ार में रेजिस्टेंस स्ट्रांग हो गया है। ये रेजिस्टेंस है, ये स्ट्रांग हो गया है, वीक टू बॉटम है, वो कोई दिक्कत नहीं है, वो बॉटम नहीं है। और यहाँ पर बाईस हज़ार नौ सौ पचास पे आके सपोर्ट भी स्ट्रांग होने की कोशिश कर रहा है, धीरे धीरे ऊपर आ रहा है सपोर्ट, सपोर्ट भी धीरे धीरे ऊपर आ रहा है, अभी बाईस हज़ार सात सौ है, ठीक है। तो ये है, और सपोर्ट तो आएगा ही, लेकिन यहाँ पर कुछ हरकत दिख रही है। ये मुझे लग रहा है कि तेईस हज़ार चार सौ पचास पे जाने के बाद आ, अभी मतलब मुझे लगता है कि दो दिन और बाज़ार ऊपर जाएगा, फिर थोड़ा सा रिट्रेसमेंट आ सकता है, क्योंकि आगे वाली ऑप्शन चेन में फिर पता चलेगा कि उसकी दौड़ कहाँ तक है। तो ये चीज़ें ऑप्शन चेन को सिर्फ ये डेटा, जो कलरफुल डेटा देख के ही सिर्फ आप पता नहीं लगा सकते हैं। यहाँ पर राइटिंग भी बढ़ती है बहुत तेज़ी से। ये जो कॉन्ट्रैक्ट्स है ना, ये जो कॉन्ट्रैक्ट्स है ना, बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं। ये देखिए, ये जैसे जैसे बाज़ार ऊपर जा रहा है ना, वैसे वैसे नीचे वाले कॉन्ट्रैक्ट्स भाग रहे हैं। यहाँ पर कॉल साइड के कॉन्ट्रैक्ट्स, उनको अंदाज़ा लग रहा है कि बाज़ार इससे नीचे नहीं रहेगा, इससे नीचे नहीं रहेगा, तो इसको इससे बाज़ार कॉल जो कॉल साइड में जो ये रहते हैं, रजिस्टेंस साइड में जो भी कॉन्ट्रैक्ट साइड होते हैं, उनका कहना होता है कि बाज़ार इससे नीचे रहेगा, ठीक है, इससे ऊपर नहीं आएगा। उससे नीचे उन्होंने जिस स्ट्राइक प्राइस पे कॉन्ट्रैक्ट को राइट किया है, कॉल राइट किया है, उससे नीचे रहेगा बाज़ार तो उनको फ़ायदा है, उससे ऊपर जाएगा तो उनको लॉस है। अब उनको पता चल रहा है ना कि भाई बाज़ार उससे नीचे नहीं रहेगा, उससे ऊपर जाएगा, तो वो लॉस में क्यों अपना सौदा रखेंगे, वहाँ पर काटेंगे, तो इसलिए वो काटते हैं। और यहाँ पर put साइड में देखेंगे आप, पुट राइटर्स हर स्ट्राइक प्राइस पे कॉल राइट पुट राइटिंग कर रहे हैं। उनको पता है कि बाज़ार इस ट्रैक, वो जहाँ भी राइटिंग कर रहे हैं उनको लग रहा है कि बाज़ार उससे ऊपर ही रहेगा। put साइड में जो भी राइटिंग करते हैं उनका, उनको तभी फ़ायदा होता है जब बाज़ार उनकी स्ट्राइक प्राइस से ऊपर रहेगा, ठीक है, तभी कॉल की कीमतें बढ़ेगी, तभी उनको फ़ायदा होगा। ये चीज़ें हैं। तो समझने के लिए ना ये ऑप्शन चेन है जटिल, कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन धीरे धीरे समझिए। हमको भी काफ़ी साल लगे हैं। कहीं आप ये उम्मीद करिए करेंगे कि भाई मैं छः महीने में एक साल में सीखूंगा, सीखेंगे ज़रूर, लेकिन अभी बहुत बाकी है सीखने के लिए। यही मेरा कहना है। सीखने के लिए तो आदमी एक ट्रेड में भी सीखता है कि कैसे उसने गलती की है, लेकिन वही चीज़ है कि उस गलती को अगर नहीं दोहराएंगे तो, तो ये सिखलाई है, अगर उस गलती को बार बार दोहराएंगे तो फिर वो आदत है, है ना। तो हमारी ख़राब आदतों से ही तो हम हारते हैं। अगर हम किसी चीज़ से हम वाकिफ़ नहीं हैं, वो चीज़ हो रही है तो उसको तुरंत रिकॉर्ड कर लिया जाए, नोट कर लिया जाए और उसे फ्यूचर में नहीं होने के लिए अपने आप को तैयार किया जाए। ये ट्रेडिंग के नियम होते, होते हैं। ट्रेडिंग के नियम ये नहीं है कि कोई सौ करोड़ कमा रहा है तो आप भी कमाएंगे सौ करोड़, वो नहीं है। ट्रेडिंग के जो नियम है, स्टॉक मार्केट के नियम का पालन करने का मतलब यह है कि आदी नहीं होना, पैसे खोने की कोशिश नहीं करना है, कमाने की कोशिश करना है, ज़्यादा लालच नहीं करना है। ये सारी चीज़ें हैं। धीरे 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 आप जैसे ही बाज़ार में आएंगे पता चलेगा। आ, मेरा कहना है ये है कि अगर हम ट्रेडिंग में नए हैं, हम स्टॉक मार्केट में नए हैं, तो स्टॉक मार्केट में चाहिए होता है अनुभव। अनुभव आपके पास नहीं है, हमारे पास नहीं है, तो हम, हमने क्या करना चाहिए, जो लोग पहले से स्टॉक मार्केट में हैं, जिन्होंने पहले से ही एनालिसिस किया, अगर आपको एक जगह से दूसरी जगह जाना है, है ना, या तो फिर आपको मान लो खेत में जाने के लिए, ऑफिस में जाने के लिए गाड़ी चाहिए, तो क्या हम गाड़ी अपनी बनाते, अपनी गाड़ी बनाते हैं क्या? अपनी गाड़ी तो नहीं बनाते ना हम लोग। पहले से ही बनी हुई गाड़ी है बाज़ार में, उनको हम ख़रीदते हैं सस्त, जितने भी जैसे भी आप, आपको मिलती है, जैसे भी हमारी औकात है ख़रीदने की, उस हिसाब से कैपेसिटी है वैसे हम ख़रीदते हैं, है ना। ऐसा तो नहीं कि हम अपनी गाड़ी खुद बनाएंगे। तो फिर हम स्टॉक मार्केट में अपना ही क्यों नया नियम बनाने की कोशिश करते हैं, ये मेरे समझ में नहीं आता है। आज तक मैं भी इसी के पीछे था, अब मुझे समझ में आया कि क्यों हम, ये देखिए उबेर, ये जो टैक्सी है उबेर, ओला, है ना, फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन, ठीक है, इनके पास अपना क्या है? कहीं आपने फ्लिपकार्ट का ऑफिस देखा, कहीं आपने अमेज़ॉन का ऑफिस देखा, है ना, कहीं आपने उबेर का कोई कंडक्टर दौड़ता हुआ देखा, क्या कहीं उबेर की पार्किंग देखी आपने कि ये सारी उबेर की गाड़ियाँ हैं अपनी? ये सब दूसरे लोगों का है, ठीक है। उबेर, ओला, गाड़ियाँ सब दूसरे लोगों की हैं। फ्लिपकार्ट में सामान कोई और बेचता है, अमेज़ॉन में सामान कोई और बेचता है, लेकिन जो बेचने वाला है उससे अमीर कौन है? इन कंपनियों के मालिक। क्या समझे इस चीज़ से? इस चीज़ से मैं तो एक ही चीज़ समझा हूँ, तो हम भी क्यों ऐसा नहीं करेंगे, करते हैं कि बाज़ार में पहले से ही जो अवेलेबल मटेरियल है उसका इस्तेमाल करके हम अपनी स्किल को डेवलप करें, है ना। हम क्यों ये समझते हैं कि भाई वो इसके दस लाख सब्सक्राइबर होंगे या फिर ये हर रोज़ एक करोड़ रुपए कमाता है तो ये हमारा दुश्मन है, क्यों हम ऐसा समझेंगे? भाई उसके पास में क्या खासियत है, वो खासियत हम लेंगे, हमारा स्किल बढ़ाएंगे। उसके बाद में जिसके पच्चीस लाख पचास लाख, मैं सबके देखता हूँ, मैं अभी नाम मुझे याद नहीं है, मुझे सिर्फ इन्वेस्टिंग डायरी याद है क्योंकि मैं उन्हीं का लाइव डेटा यूज़ करता हूँ, इसीलिए तो मैं इन्वेस्टिंग डायरी के वीडियोस देखना चाहिए, है ना। उनके अनुभव क्या है, उन्होंने कैसे बाज़ार को देखा इतने सालों से। हम तो अभी आए ना, वो तो पुराने लोग हैं, उन्हें उन्होंने इन्वेंटेड की है चीज़ें, उनके अपने अपने नियम हैं, उन नियमों को हम एकत्रित करेंगे, देखेंगे कि हाँ इनका कहना सही है, इनका कहना गलत है, इनका कहना गलत है, इनका कहना सही है। ये सारी चीज़ों का आकलन करेंगे और फिर आप अपनी एक किताब बनाएंगे जिसको क्या बोलते हैं, ओला।
ओला उबेर, फिर वो लोग फिर पैसा कमाएंगे। क्या उनकी ना उनकी गाड़ी है ना उनका ड्राइवर है, कुछ नहीं, खाली एक एप्लीकेशन बनाए हैं, दिमाग लगाए हैं, लोगों की ही प्रॉपर्टी का यूज़ करके लोगों को भी दे रहे हैं और ख़ुद लोगों से ज़्यादा कमा रहे हैं। तो ये टेक्निक का लाना ज़रूरी है स्टॉक मार्केट में। एक ट्रेडिशनल खेती की तरह अगर हम स्टॉक मार्केट में सपोर्ट, रेजिस्टेंस और इमोशंस घुसाते रहेंगे तो फिर भाई, और हमेशा स्टॉक मार्केट ऊपर ही जाए तभी हमको फ़ायदा मिले, अगर ऐसा सोचेंगे तो फिर गए काम से दोस्त, फिर नहीं हमारे लिए स्टॉक मार्केट। इसमें कुछ नया करना पड़ेगा। अगर आप लग, आपको लगता है कि मैं ये जो चीज़ें बता रहा हूँ इस वीडियो में अच्छी है और काम की चीज़ें हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। और आपको और लगता है कि ये, ये चीज़ें शेयर करने वाली भी हैं किसी दूसरों के साथ तो शेयर भी कीजिए। और आपको फिर लगता है कि हमारी वीडियो आपने और देखनी चाहिए तो उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी ट्रेडिंग।